हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो आवर चैनल, आ येम प्रेम कुमार, here we are going to discuss about B mistake, तो यह क्यों हम लोग news में हैं, क्यों discuss कर रहे हैं, तो IR के current affairs के topic में हम लोग original जो भी groupings था और international grouping उसके series में यह आज का topics है, देखिए B mistake जो है इस बार आपको 25 यह year मना रहा है 2022 में, क्यों क्यों कि 1997 में बना था, और किस declaration से, तो बंबे, यह Bangkok declaration, सोरी मैंने बंबे बोल दिया, Bangkok declaration से 1997 में यह बना था, तो इसका 1997 से आप जोड़िएगा, तो 1997 से आप जोड़ दीजे, यह 3 साल इधर, और यह 22 साल इधर, 2022 इधर, तो यह 25 साल हो गया, तो यह समझ जिए कि आपका, जैसे कि लोग मनाते हैं न, golden jubilee, silver jubilee, तो इस तरह से इसका भी 25th anniversary है, तो यहाँ पे देखें, grouping aims to, यह इसका aims क्या था, तो एक्सलेट करना, economic growth को, promote करना, social progress को, दो भी member countries है, उनमें enhance करना, और multiple sectors में, तो देखेंगा आगे, यह, we mistake का क्या क्या principle है, तो आप लोग ऐसे करके, इस sovereign equality, तो यह सी, sovereign equality आप लिख लीजिए, फिर एक और यह arrow देकर लिख लीजिए, territorial integrity, जो भी एक दूसरे के बीच में integrity है, यह territory का, territory का, वो सम, और फिर political independence, यहने कि एक दूसरे के political system हाथचेप नहीं करेंगे, यहाँ पे, फिर no interference in internal, अप यह जो भी एक दूसरे का घरुली, म यह B mistake, आप फुल पंप अले आप लोग जानते होंगे, यहाँ पे देखिए, यह Bengal initiative for multi-sectoral technical and economic cooperation, बे और बंगाल भी बोलते हैं इसको, बंगाल initiative, बे और बंगाल initiative बोलिए, for multi-sectoral, यह technical भी है, और economic भी है, cooperation है एक दूसरे का, तो इतना सरा point हो गया, यहाँ पे देखिए ट्रीक बताता हूँ याद करने का, ट्रीक अचलेगे तो वीडियो के लाइक करेगा, तो देखिए, यहाँ पे क्या ट्रीक है, BBIN, देखिए, BBIN motor vehicle भी एक्ट भी है, तो इस तरह से आप लोग याद कर सकते हैं, और फिर ASMT, तो आप लोग ध्यान दीजेगा, तो बेंकोंक member हैं, तो उसका हम लोग देख लिते हैं, तो यहाँ पे देखिए का, आप भुटान एंड बंगलादेश, B से भुटान, B से बंगलादेश, I से कौन है, इंडिया है, और यहाँ पे M से मेमार है, N से नेपाल है, A से सिरलंका है, T से थाइलेंड है, तो यह BBIN SMT से याद हो देखिए, यह total GDP कितना करते हैं, तो USG 2.7 trillion, देखिए, इंडिया 5 trillion का बात कर रहा था, यह पूरा B mistake मिलका 2.7 trillion का यह कर रहा है, और यहाँ आप देखिए, 22% वर्ल्ड का population इसमें आते हैं, तो यह आप से इनिपिगेंस में भी लिख सकते हैं, इतना सारा चीज हो गया, औ तो दोनों के बीच में एक ब्रीज के रूप में देखा जाता है, क्योंकि इसमें कुछ मेंबर South Asia के भी हैं, कुछ South Asia के हैं, तो इस सब टाइप का आप लोग चीजें देख सकते हैं, देखिए, इसमें जो भी है, बेव बंगाल में हैं, क्योवल मेंबर, जो भी बेव South Asia के ये country थे, तो इस तरह आप लोग ध्यान दे सकते हैं, तो ये सब सारा चीज हो गया, और इसका objective आप लोग थोड़ा सा देख लिजिए, कि भी मिस्टेक का क्या objective हैं, तो यहां पर objective देखते हैं हम लोग, और उसके बाद हम लोग देखेंगे, ये significance वाला topic, और फिर दे तो अभी तो लाइक नहीं करें, तो प्लीज लाइक, तो चलिए, यहां पर हम लोग देखते हैं, इसका objective भी मिस्टेक का, तो इसका है to accelerate the growth and promotion to growth and social progress in subcontinent region, जो उपर लिखा बथा न, यही बला उसका objective है, यहां पर in the subcontinent, through joint endeavors in a spirit of equality and partnership, तो यह मैं इस official website से यह देखके बोल and mutual assistance on matters of common interest and in the economic, social, technical and scientific field, तो यह सब चीजे आपको उसमें लिख देना है, यह आपको objective है, और इसका importance in India क्लिए क्लिए क्या है, यह आप लोग कमेंट में बताएगा, इसके significance समस्ते आज जाएगा आप लोगो, और जो dropbacks या challenges है, वो negative impacts में आ जाएगा, और यह सब चीजे, च strategic significance है, economic है, original है, यह cooperation है, और यह security's purpose है भी है, और चाइना का influence को, जो built, one built, one trade initiative ला रहा है, उसके उभी, यह counter करने में मदद करेगा, तो सबसे ज़्यादा अच्छा है, IPEF, वो वाले वीडियो देख लिजेगा, इंडिया पैस्पी की economic framework, यह USA के दोरा लेड है, तो इसमें inspiration, यह क्यों, तो जो इंडो पैस्पी का concept है, उसको wide करेगा, और Indian Ocean Community को भी, यह, मतलब कि जो भी इंडो पैस्पी का ओस्यान और इंडो, यह Indian Ocean है, उसमें यह बेव बंगाल भी आएगा, तो बेव बंगाल तो यह सब उसमें, अच्छा से मतलब कि और pre open inclusive बनाने का प्रयास करेगा, और आगे देखते हैं हम लोग, यह देखिएगा, यह economic connectivity, यह South East Asian, market में यह अच्छा बनाएगा, और यहाँ आप देखिए, presence of important sea lens of communication and hydrocarbon reserve in Bay of Bengal, तो जो भी बेव बंगाल में यह hydrocarbon का reserve है, उसमें भी यह मतलब कि खोज कमीन करने में, यह काम आएगा, exploration करने में, और करने में काम आएगा, जो भी regional, एक दूसरे के बीच में, एक country के बीच में, एक cooperation आच्छा से improve होगा, और यह bridge के रूप में काम करेगा, South Asia and South East Asia, यह मैंने पहले ही बताया, यह making it a natural platform to fulfill our key foreign policy, तो जो भी हमारा foreign policy यह उसको fulfill करने में काम आएगा, प्रवेटरिज में, और neighborhood first and actist policy, यह वाला point यह लोगों हर बार mention करना है, keyword है, इसको आपको mention करने से extra weightage मिल जाता है, देखिए, security purpose में, अगर हम लोग देखते हैं friends, तो यह वाला देखिएगा, यह be mistake present an opportunity to enhance India's blue economy, देखिए, एक blue economy का concept आता है, यह marine security और marine से related है, यह marine security through regional cooperation, देखिए, यह इंडिया का, sorry, यह China का हम लोग counter कर दियें, और इसका connectivity project कुछ चल ला है, उसको हम लोग देख लेते हैं friends, तो यहाँ पर देखिए, कलादान multimodal project चल ला है, तो यह वाला देखिए, यह project क्या है, तो Kolkata से statewayport को यह जोड़ना है, यह map में भी आप लोग दिखा सकते हैं, इंडिया का मल बंग, sorry, यह आपको Kolkata से, मतलब कि बंगाल का जो सहर है, यह राज़दाने समझेए, और यहाँ पर में मार का जो सीथवे है, उस port को जुड़ना है, और यहाँ पर देखिए, इंडिया में मार थाइलेटर, यह थाइलेंड वाला जो तीनों देश मिल कर एक connectivity बना रहे हैं तो इंडिया और यह जो थाइलेंड है, में मार के तुरू जुड़ेगा, पहले इंडिया से में मार में जाएंगे, फिर थाइलेंड में जाएंगे, तो हाइवेर विल रॉन फ्राम यह मोरे इं मनिपूर, मनिपूर में एक मोरे जगया, मोरे, मोर, यह दिल मांगे मोर, चल तो इंडिया का साथ इस्टेसेन कंट्री के साथ यह मिलके काम करेंगे देखें बंगलादेश बुटान इंडिया नेपाल यह मोटर वी कल यह एग्रिमेंट चल ला है इसको आप लोग डिटेल में पढ़िएगा आइधिंक मैं कभर कराने का प्रास करूंगा तो यहां पर दे सजेशन होगा अगर मैं करा दूद तो अच्छी बात हैं तो आप खुद करीगा देखिए यह चैलेंजेज क्या क्या है तो आप लोग ने देखा क्या इंपोर्टेंस है रिजनल से स्टेटिक एकनोमिकल यह सेकुरेटी और चाइना को कांटर करने के लिए कालादान मल्टी मल्टी मोडल पोर्जेक्ट और आइम्टी का यह टाइलेटरल इंडिया में मार थाइलेंड वाला और यह बंगलादेश का बीबिया इन का मोटर इभी खलेट और यहाँ पर एक चैलेंजेज में अगर आईएगा तो आइन टैप पोटेंचिल दूट लेक अप क्लोज इंट पेंडिंग परिजेंस है जैसे कि वह एस्टिंग ऑफ पर्स थिरोई बताया मैंने वह आप एंसंग करिएगा इंडवे शुकल्ड एज यह मलाइको डाइलेमा इंपेक्टिंग दा अटोनोमी इंड़ सिपिंग डिरूट्स तो जो भी यह बहु सारा यह सिपिंग रूट्स कर देगा यह सार्क का इंपोर्टेंस घट गया रिल्वेस घट गया और भी मिस्टेक अब बढ़ गया इस पॉइंट को भी आप लोग यह पूछा जा सकता है तो उसको आप लोग यह जो मैं आगला वीडियो बनाऊंगा यह आपको सार्क वाला उसको इसको इंटेग्रेट वह बहुत मतलब कि रिलेक्टेंस है तो अभी यह एंटी चाइना नहीं बन पाते हैं यह चाइना थोड़ा सा ओपर पाउर के रूप में है तो जिससे कि यह आपको देख सकते हैं स्रिलांका एक करज लेकर डूब रहा है आपको यह नेपाल में भी बहुत सारा कनेक्टिविटी है और insufficient last mile link है तो एक दूसरे के बीच में मालीजी आपको जाना है थाइलेंड में तो अभी भी में मार के तुरू बनाया जा रहा है तो इस पर भी अच्छे सा वर्क होना चाहिए तो जैसे हम लोग को अफगनेस्तान या कोई भेजना रहते तो हम लोग कह इस तरह से बेस्तान पकिस्तान समय लोग भेजना ही पाते हैं तो यह सब इसू है तो देख सकते हैं यह चाहिए और क्राइब नर्कोटिक्स यह सब ड्रग्स डिलिवरी यह सब चीज है पारेसी है यह आई-उ फीसिंग वाला जो चीज है यह जैसे आपको अभी कुनन कुल में जो अटेक होगा था हो सब देख सकते हैं देखिए बे फरवार्ड में जो चैलेंजे जा है उसी को आपको बताना है की सॉलूशन क्या होगा तो आपको पोलिटिकल इंगेजमेंट एक दूसरे की बीच में अच्छा से करना है यह कुलंबो में एक डिसीजन लिया गा था यह सब्मिट होगा उसके लिए एक मतलब की उसको रिवाइब करें और यहां पर देखिए फ्टियों को और कंक्लूट करने का जोरत है और जो भी मिटिगेटिंग नन ट्रेडिशनल सेकुरिटी थ्रेट है मतलब की जो नया नया थ्रेट आ रहा है उसको और भी यह मिटिग टूरिजम डिप्लोमसी देखिए यह स्रिलंका एकनोमिक क्राइसिस आया तो उसमें टूरिजम का बहुत ज़्यादा जुगदान यह था उसके क्राइसिस में क्योंकि सारा कुरोना के काल में सभी लोग यह ब्रहमन बंद कर दिये थे सोरी टूरिजम हिंदी का यूज कर दि यह बी मिमेस्टेक है बर्च director बहा देख को लंवे में तो इसी चीज का यह बी मिमेस्टेक charter बोला जा रहा है तो इसमें क्या एक पॉटेंस ओटक Michal का ए तो और यह ब्रहमन बदेख गया को निकल क्या है तो आडौटिंग्ज यूश क manifest because international यह प्रेसं लेवल का मानेंगे और with legal personality हो गया यह देखिए यह बट आज रिजिनल organization रिजिनल organization बोल सकते हैं सब रिजिनल तो बोलेंगे ही नहीं itself मतलब इसको भीव किया जाएगा देखिए to reconstitute and reduce the number of sectors of cooperation तो देखिए जो उनका कुछ मतलब पाले सेक्टर का priority sector चला रहा था तो इसमें से 14 से यह more manage 7 7 में यह कर दिये हैं उसको और manage करके कुछ अगर overlap कर रहा हो तो मैं मिला दिये होंगे यह इच member state will serve as a leader of sector तो यह सात जो member हैं तो सातू के सातू यह आपको एक leader बन के उख़एंगे एक उख़एंगे हर एक सेक्टर में तो यहां पर आप सेक्टर देख सकते हैं जैसे पहले आइधिंग 14 था यह 14 दिया हुआ है तो उसको यह सात कर दिया है उसमें जैसे trade investment डाला हुगा तो इसको एक में कर दिया होंगे तो तीन दू पांच छे साथ आट नो दस एगारा दस एगारा बारा तेरा चोद दीखे साइंस टेक्नोलोजी इन्वेशन तीन होगा तो इसको एक कर दिया गया है आप देखें इंडिया को क्या मिला है सेक्रेटी तो इंडिया इतना ज्यादा आपको न्यूज किया था 2070 तक यह कर देंगे तो इस सब को आपको याद रखना है बुटान इंवार्मेंट में है आप लोग जानते ही होंगे बुटान बहुत सारा मतलब की प्राकिर्टिक चीजों पर यह काम करता है प्राकिर्ट यह क्लाइ थाइलेंड में किनेक्टिविटि तो यह अई इंडिया का मैमार के दूर्वर थाइंड में बहुंत के यह देख रही है देखिए एक master plan transport connectivity के लिए डॉप्ट किया गया है इस point को आपको याद रखना है यह दूजाटार साथ ठाइस तक का यह एक मतलब की टाइम प्रियेड है विच ले ले आउट गाइडेंस प्रोम कायां प्रों connectivity related activities in the region in the future तो connectivity से रिलेटे जो भी काम होगा यह एक प्लान आया है तो प्यम गती सकती master plan वह वाला वीडियो देख सकते हैं आप लो नहीं देखेंगो तो इसे याद आया देखें थ्री न्यूज एग्रिमेंट साइन किया गया मेंबर के बीच में बिमेश्टे का एक कन्वेंशन हुआ है mutual legal assistance criminal matters पर एक sign हुआ है और memorandum of understanding MOU sign हुआ है mutual cooperation in the field of diplomatik in training तो यह diplomatic training याद रखना है criminal matters याद रखना है और यहाँ पर MOA sign हुआ है memorandum of association on establishing establishment of be mistake technology ट्रांसपर यह फेसिलिटी तो technology का transfer facility वाला topic यह आप लोग याद करिएगा और यह bricks वाला topic हम लोग उने डाल दिया है उस point को आप लोग जाकर देगे शियान वाला भी डाल दिया गया है और आप लोग देख लिजएगा यह अरनाटो को आप लोग डाल देंगे और यह सभी topic डालने के बाद हम लोग एक marathon session लाएंगे तो उस पर आप लोग देख सकते हैं एक साथ और मेंस का YouTube पर पहली बार हम लोग यह marathon session लेकर आ रहा है है यह international grouping से related IR का current से related तो चैनल को subscribe एंड प्लीज शेर करेगा वीडियो को इस में अंबली क्वेस्ट की लाइक करेगा वीडियो को एंड इस वीडियो में इतना ही बात करेंगे एंड अल बेस्ट बाबाए देश्टो